सोते समय तकिए का इस्तेमाल हो सकती है बड़े नुकसान। क्या आप भी करते हैं इसका इस्तेमाल? तो हो जाइए सतर्क। नमस्कार, मैं कोमल सिंह और आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times. सेहतमंद रहने के लिए अच्छी नींद लेना आवश्यक है, नहीं तो इससे कई तरह की बीमारियों के होने का खतरा बना रहता है। इसके अलावा आधी अधूरी नींद लेने से भी बॉडी का संतुलन बिगड़ने लगता है, जिससे थकान और कमजोरी की समस्या हो सकती है। लेकिन सोते समय की गई आपकी कुछ गलतियों की वजह से सेहत संबंधी परेशानियां बढ़ सकती हैं। आपको बता दें कि सोते समय अधिकतर लोग अपने सिर के नीचे तकिया लगाते हैं। वहीं वहीं कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो दो तकिए का भी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन क्या तकिया लगाने की आदत सही है? सोते समय सिर के नीचे तकिया लगाने से क्या शरीर को नुकसान नहीं होता? आज हम आपको इन्हीं सभी सवालों के जवाब देंगे। हेल्थ एक्सपर्ट्स के अनुसार सोते समय सिर के नीचे तकिया लगाने की आदत शरीर के लिए हानिकारक हो सकती है। अगर आप तकिए का रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको गंभीर बीमारियों के होने का खतरा बढ़ सकता है। अब बात करते हैं तकिया लगाकर सोने से कौन-कौन से नुकसान होते हैं। सिर के नीचे तकिया लगाकर सोने से गर्दन, कमर, कंधे और रीढ़ की हड्डी में दर्द हो सकता है। इसके अलावा इससे माइग्रेन और सर्वाइकल की समस्या भी हो सकती है। जो लोग सोते समय अपने सिर के नीचे ऊंचा तकिया लगाते हैं, उनकी खोपड़ी तक खून का संचार सही तरीके से नहीं होता है, जिसकी वजह से बालों को पर्याप्त मात्रा में पोषण नहीं मिलता है। ऐसे में व्यक्ति के बाल झड़ने लगते, जिसके बाद न तो उनके बाल बढ़ते हैं और न ही घने होते हैं। वहीं जो लोग दो तकिए लगाकर सोते हैं, रात में उन्हें अच्छी नींद नहीं आती है, रात भर वह करवटें बदलते रहते हैं और जब व्यक्ति की नींद अधूरी रह जाती है तो इससे दिन भर उसे स्ट्रेस रहता है, उसका किसी काम में मन नहीं लगता है। अगर लंबे समय तक व्यक्ति की नींद पूरी नहीं होती है तो इसका प्रभाव उसकी मेंटल हेल्थ पर भी पड़ सकता है। अब अगर बात करें तकिया नहीं लगाकर सोने के फायदे की, तो सिर के नीचे जब हम बिना तकिया लगाकर सोते हैं तो इससे गर्दन और रीढ़ की हड्डी में दर्द नहीं होता है। इसके अलावा रीढ़ की हड्डी की पोजीशन सही रहती है, जिससे कमर, हाथ और कंधे में दर्द नहीं होता है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट के लिए जुड़े रहिए Uttar Pradesh Times के साथ।